Drishti IAS के Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। तो चलिए रिकैप से आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। पहला सवाल है, राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर है 23 December. खबरों में रहे नागपुर रिजोल्यूशन का संबंध किस मंत्रालय से है? उत्तर है कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय। सिंगरैनी कोयला क्षेत्र निम्नलिखित में से किस नदी घाटी में अवस्थित है? उत्तर है गोदावरी घाटी। सुर्खियों में रही स्पंदन नामक पहल निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? उत्तर है आंध्र प्रदेश। हाल ही में किस विभाग ने society of biotechnology of India को लॉन्च किया है? उत्तर है जैव प्रौद्योगिकी विभाग। State of the art DNA analysis centre का उद्घाटन कहाँ किया गया? उत्तर है चंडीगढ़। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री ने 3000 कोच के निर्माण का रिकॉर्ड कितने दिनों में बनाया? उत्तर है 215 दिन। हाल ही में किस मंत्रालय ने इको नेटवर्क लॉन्च किया है? उत्तर है वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। एल्सा और फैबियन क्या है? उत्तर है तूफान का नाम। हाल ही में Bangladesh junior international badminton series 2019 के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? उत्तर है मैसनाम मीराबा लुवांग। तो चलिए पिछला अभ्यास प्रश्न देखते हैं। आपसे पूछा गया था कि आरटेक सेमिनार का आयोजन कहाँ किया गया है? ऑप्शन है अहमदाबाद, नई दिल्ली, देहरादून या फिर भोपाल। मेक इन इंडिया के समग्र विजन के हिस्से के रूप में आरटेक संगोष्ठी को दरअसल 2016 में शुरू किया गया था। बता दें कि सशस्त्र सेना दिवस समारोह के हिस्से के रूप में हर साल इसका आयोजन किया जाता है। ये भारतीय सेना का फ्लैगशिप इवेंट है, जो रक्षा क्षेत्र में स्वदेशी क्षमताओं के उपयोग वाले क्षेत्रों के लिए एजेंडा तय करता है। इस सेमिनार का मकसद सैन्य संचालन करने वालों, रक्षा मंत्रालय के नीति निर्धारक, उद्योग तथा शिक्षा जगत को एक मंच पर लाना और समकालीन रक्षा क्षमताओं पर विचार करना है। गौरतलब है कि पांचवी आरटेक संगोष्ठी का आयोजन भारतीय सेना द्वारा बीते 23 December 2019 को दिल्ली छावनी के मानेकशा सेंटर में किया गया। इस संगोष्ठी की theme technologies for non contact warfare रखी गई। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी नई दिल्ली। आप में से कई लोगों ने इसका सही जवाब दिया है। तो चलिए आज के सेशन का पहला सवाल देखते हैं। हाल ही में किस मंत्रालय ने वाटर प्लस प्रोटोकॉल को पेश किया है? ऑप्शन है गृह मंत्रालय, जल शक्ति मंत्रालय, शहरी विकास मंत्रालय या फिर आवासन एवं शहरी मामलों के मंत्रालय।
हाल ही में 35 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के ओडीएफ 4167 शहर तीसरे पक्ष के सत्यापन के माध्यम से भी ओडीएफ प्रमाणित हैं। बता दें कि स्वच्छ भारत मिशन शहरी ने शहरी भारत को ओडीएफ बनाने के अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लिया है। आवासन एवं शहरी मामलों के मंत्रालय ने ओडीएफ परिणामों को बनाए रखने और होलिस्टिक स्वच्छता प्राप्त करने पर ध्यान देने के साथ ओडीएफ प्लस और ODF double plus protocol launch किए हैं। साथ ही इस मंत्रालय ने वाटर प्लस प्रोटोकॉल भी पेश किया है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी, आवासन एवं शहरी मामलों के मंत्रालय। दूसरा सवाल, मिशन शत प्रतिशत का संबंध किस राज्य से है? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, पंजाब, हरियाणा या फिर उत्तराखंड। मिशन शत प्रतिशत का संबंध पंजाब से है। बता दें कि इस मिशन को पंजाब सरकार के शिक्षा विभाग ने सितंबर 2019 में शुरू किया था। इस मिशन का मकसद सरकारी स्कूलों की कक्षा पाँच, आठ, दस और बारह में सौ फ़ीसद परिणाम प्राप्त करना है। इस मिशन के लिए स्लोगन है, असंभव नु संभव बनाइए, शत प्रतिशत नतीजा लाइए, यानी make impossible possible and secure hundred percent result. तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, पंजाब। तीसरा सवाल, ट्रांसफ़र एंड पोस्टिंग पॉलिसी 2020 का संबंध किस राज्य से है? ऑप्शन है असम, राजस्थान, अरुणाचल प्रदेश या फिर तेलंगाना। अरुणाचल प्रदेश के शिक्षा विभाग ने हाल ही में ट्रांसफ़र एंड पोस्टिंग पॉलिसी 2020 को मंजूरी प्रदान की है। इस नीति के तहत सभी सरकारी विद्यालयों को तीन श्रेणियों में बांटा जाएगा। अरुणाचल प्रदेश के अमूमन 3513 सरकारी विद्यालयों तथा 211 सामुदायिक विद्यालयों में शिक्षकों की अनुपस्थिति बहुत बड़ा मुद्दा है। इस नीति के तहत सभी सरकारी विद्यालयों का वर्गीकरण हार्ड, मीडियम और सॉफ्ट श्रेणियों में किया जाएगा। बता दें कि विद्यालयों का यह वर्गीकरण नियुक्ति स्थान की भौगोलिक स्थलाकृति, विद्यालय तक पहुँच, नियुक्ति स्थान पर रुकने की व्यवस्था में कठिनाई के आधार पर किया जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, अरुणाचल प्रदेश। चौथा सवाल, हाल ही में किसे विदेश सचिव नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है हर्षवर्धन श्रृंगला, विजय केशव गोखले, राजीव कुमार या फिर राजीव गौबा। हाल ही में उन्नीस सौ चौरासी बैच के आईएफएस अधिकारी हर्षवर्धन श्रृंगला को विदेश सचिव नियुक्त किया गया है। कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने वॉशिंगटन डीसी में राजदूत श्री हर्षवर्धन श्रृंगला को विदेश सचिव के रूप में मंजूरी दी है। श्रृंगला को इस पद पर विदेश सचिव विजय केशव गोखले की जगह लाया गया है, जिनका दो साल कार्यकाल अगले साल 28 जनवरी को समाप्त होगा। गौरतलब है कि हर्षवर्धन श्रृंगला का कार्यकाल 29 जनवरी 2020 से प्रभावी होगा।
तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए, हर्षवर्धन श्रृंगला। पांचवा सवाल, high range mountain landscape project का संबंध किससे है? ऑप्शन है आईएमएफ, डब्ल्यूडब्ल्यूएफ, यूएनडीपी या फिर डब्ल्यूएचओ। हाल ही में भारत में high range mountain landscape project का कार्यान्वयन अब एक नए नाम से शुरू किया गया है। इसे इडुक्की ज़िले की नौ ग्राम पंचायतों सहित ग्यारह ग्राम पंचायतों में कार्यान्वित किया जा रहा है। बता दें कि high range mountain landscape project संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी द्वारा वित्त पोषित है। इस परियोजना का नाम बदलकर अब sustainable livelihood and biodiversity conservation through multi use management in Anchunad and adjoining landscape किया गया है। साथ ही बता दें कि परियोजना के अंतर्गत ग्राम पंचायत स्तर पर हरित केरल मिशन एसपीवी यानी स्पेशल पर्पस व्हीकल के रूप में कार्य करेगा। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी यूएनडीपी। छठवां प्रश्न, इस्लामिक सहयोग संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन है अबू धाबी, जेद्दा, दुबई या फिर इस्तानबुल। हाल ही में इस्लामिक सहयोग संगठन यानी ओआईसी ने भारत में नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 पर कंसर्न जताया है। इसके अलावा ओआईसी ने सर्वोच्च न्यायालय के राम जन्मभूमि विवाद फैसले पर भी चिंता ज़ाहिर की। बात करें ओआईसी की तो इसकी स्थापना मोरक्को के रबात में 25 सितंबर उन्नीस सौ उनहत्तर में अंतर्राष्ट्रीय संगठन के रूप में हुई थी। ओआईसी संयुक्त राष्ट्र के बाद दूसरा सबसे बड़ा अंतर सरकारी संगठन है। इसके सदस्य देशों की संख्या सत्तावन है, जबकि इसका मुख्यालय सऊदी अरब के जेद्दा में है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, जेद्दा। सातवां प्रश्न, चर्चा में रहा नॉर्ड स्ट्रीम टू क्या है? ऑप्शन है गैस पाइपलाइन, गर्म जलधारा, यूरोप में चलने वाली हवा या फिर यूरोप और एशिया को जोड़ने वाली railway line. Nord Stream two दरअसल एक गैस पाइपलाइन है। Nord Stream two gas pipeline पर लगे प्रतिबंधों को अमेरिकी दूतों द्वारा यूरोपीय समर्थक बताया जा रहा है, जिस वजह से यह पाइपलाइन सुर्खियों में बनी हुई है। बता दें कि नॉर्ड स्ट्रीम टू एक पाइपलाइन है जो रूस से जर्मनी के लिए बाल्टिक सागर के ज़रिए प्राकृतिक गैस लाएगी। नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन रूस के ऊस्ट ल्यूगा से शुरू होती है और जर्मनी के ग्रीफ्सवाल्ड तक समाप्त होती है। यहाँ आप मैप पे इसकी अवस्थिति देख सकते हैं। जबकि नॉर्ड स्ट्रीम रूस के वेबोर्ग से शुरू होकर जर्मनी के ग्रेफ्सवाल्ड तक जाती है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए, गैस पाइपलाइन। आठवां सवाल, खबरों में रहा शब्द रिया क्या है? ऑप्शन है महिलाओं की सुरक्षा से संबंधित एक योजना, नदी का नाम, चक्रवात का नाम या फिर उपग्रह का नाम। रिया दरअसल एक ऑक्सीजन युक्त वातावरण वाला उपग्रह है। बता दें कि 23 दिसंबर 1672 को जियोवानी कैसिनी ने रिया उपग्रह की खोज की थी।
रिया दरअसल जियोवानी कैसिनी स्पेसक्राफ्ट द्वारा खोजे गए शनि के चार उपग्रहों में से एक है। इस स्पेसक्राफ्ट का नाम जियोवानी कैसिनी के सम्मान में रखा गया था, जो एक जाने माने इटालियन खगोल शास्त्री, गणितज्ञ और इंजीनियर थे। जियोवानी कैसिनी द्वारा खोजे गए चार उपग्रह इस प्रकार हैं। पहला है आइपिटस, दूसरा है रिया, तीसरा है टेथिस और चौथा है डायोन। गौरतलब है कि रिया टाइटन के बाद शनि का दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी, उपग्रह का नाम। नौवां सवाल, हाल ही में किसे यूरोपियन काउंसिल का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है Charles Michel, Donald Tusk, Louis Michel या फिर बार्ट द बेवर। हाल ही में चार्ल्स मिशेल को यूरोपियन काउंसिल का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चार्ल्स मिशेल को उनके सफल कार्यकाल के लिए शुभकामनाएं दी हैं। तो आइए अब यहीं पर यूरोपियन काउंसिल के बारे में देखते हैं। यूरोपीय परिषद दरअसल यूरोपीय संघ की समग्र राजनीतिक दिशा और प्राथमिकताओं को परिभाषित करती है। बता दें, यूरोपीय परिषद के सदस्यों में शामिल हैं 28 यूरोपीय संघ के सदस्य राष्ट्रों अथवा सरकारों के प्रमुख, यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष और यूरोपीय आयोग के सदस्य। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए, चार्ल्स मिशेल। दसवां प्रश्न, हाल ही में पश्चिमी अफ्रीका के कुछ देशों ने अपनी सामान्य करेंसी का नाम बदलकर क्या रखा है? ऑप्शन है इकोवॉच, C F A franc, eco या फिर इको फ्रैंक। आठ पश्चिमी अफ्रीकाई देशों ने अपनी कॉमन मुद्रा का नाम बदलकर इको किया है। इससे पहले जो मुद्रा थी उसका नाम सी एफ ए फ्रैंक था। इस मुद्रा का लिंक पूर्ववर्ती औपनिवेशिक शासक फ्रांस से था। 1945 में निर्मित सी एफ ए फ्रैंक को कई देशों द्वारा स्वतंत्र होने के बाद भी अपने पूर्व अफ्रीकी उपनिवेशों में फ्रांसीसी हस्तक्षेप के संकेत के रूप में देखा गया था। अपनी मुद्रा का नाम इको रखने वाले ये आठ देश इस प्रकार हैं: Benin, Burkina Faso, Guinea Bissau, Ivory Coast, Mali, Niger, Senegal और टोगो। यहाँ आप कुछ देशों को मैप पर भी देख सकते हैं। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, इको। तो चलिए आज का अभ्यास प्रश्न देखते हैं। हाल ही में किस देश ने आधिकारिक तौर पर स्पेस फोर्स को लॉन्च किया है? ऑप्शन है चीन, अमेरिका, रूस या फिर भारत। तो कमेंट सेक्शन में इस अभ्यास प्रश्न का सही जवाब देना ना भूलें। अगले सेशन में कुछ नए प्रश्नों के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।